गोश्त था उसके साथ आ गया।
अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. आप लोगों ने सब्सक्राइब और लाइक करना बिल्कुल नहीं भूलना और नोटिफिकेशन बटन को तो ज़रूर ऑन करना है। आज फिर सुबह से ब्लॉग शुरू हो रही है और आज है मंडे, लेकिन आज हॉलीडे है यहाँ पे, सो आज बच्चे स्कूल नहीं जा रहे, लेकिन घर में बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि ख़त्म हो चुकी हैं और मेरी एलर्जी भी बहुत ज़्यादा है। सो अभी मैं यहाँ पे जो है ना सिर्फ अदरक और इलायची का पानी जो है वो मीन्स के उसके अंदर ना अदरक और इलायची डाल के उसको थोड़ी सी ना जैसे चाय नहीं होती इस तरह बना के पीऊँगी, तो उससे भी काफ़ी जो है एलर्जी की सिम्टम्स कम हो जाती हैं। इसके बाद मैं जाऊँगी ग्रॉसरी। सो सारे दिन की routine as a family of ten जो है ना मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। और टेन फैमिली जब आप कहते हैं तो इसमें मेरे पांच बच्चे हैं, मैं हूँ, मेरे हस्बैंड हैं और हमारे थ्री कैट्स हैं और इसके साथ साथ हमारे बजीज़ भी तो है ना। So it's a large family vlog, आप लोग ज़रूर पसंद करेंगे।
सुबह सुबह बन रही है जी यहाँ पे अदरक वाली चाय और अदरक को मैश करके इसके अंदर दालचीनी, दो लौंग डाले हैं, इसके अंदर दो इलायचियाँ डाली हैं, थोड़ी सी रेड जो है वो मैंने पत्ती डाली है और बस इसको मैं ना थोड़ा सा बॉईल करके और फिर कप के अंदर डाल दूँगी। और ख़ाली पेट तो चाय सुबह पीनी नहीं चाहिए, तो इस वजह से साथ में ना जो मैं टी रस लेके आई थी वो मैं साथ में जो है खाऊंगी। और वाकई मुझे बहुत मज़े के लगे थे ये रस, मुझे छोटे होते की याद आ गई कि छोटे होते हुए अम्मी ना समटाइम स्किप करने के लिए पराठों को तो रस से हमें जो है चाय के साथ जो है वो नाश्ता दिया करती थी।
पे ग्रॉसरी करने के लिए, क्योंकि ग्रॉसरी जैसे कि मैंने बोला बहुत सारी चीज़ें ख़त्म हो गई थी, तो अभी जो है मैं जाऊंगी ग्रॉसरी करूँगी, कुछ और चीज़ें भी मैंने लेनी है। और इसके अलावा जो है वो तनवीर को तो बहुत ज़्यादा शोल्डर पेन शुरू हो गई है, तो उनको भी मसाज मैंने किया, उनको नाश्ता दिया है। आप लोग सब दुआ कीजिएगा, उनकी शोल्डर में बहुत क्रॉनिक पेन होती है और स्वेलिंग हो जाती है, कभी कभी तबीयत ठीक हो जाती है, लेकिन मोस्टली जो है उनका दर्द जो है ना बहुत ज़्यादा होता है और अनबेरेबल होता है। लेकिन आपको पता है पेन किलर भी बंदा कितने खाए, तो फिर मैं कोशिश करती रहती हूँ, कभी कच्ची हल्दी दे दी, कभी मसाज कर दिया। अच्छा, दूसरी नेचुरल रेमेडीज़ भी पेन की मैं देती रहती हूँ और पेन किलर भी वो खाते हैं। बस अल्लाह से दुआ करनी चाहिए कि अल्लाह जिस हाल में हम लोग को रखे खुश रखे, और हमेशा कोशिश करनी चाहिए कि अल्लाह की नेमतें जो है ना उनका शुक्र अदा करना चाहिए कि अल्लाह ने हमें जो है बहुत से अच्छा रखा हुआ है। और हमेशा मैं आप लोगों से कहती हूँ ये cycling, I think this is cycling rally हो रही है यहाँ पे, आज मेमोरियल डे है, सो यहाँ से ये लोग सब जो है ना वो क्रॉस कर रहे हैं।
फाइनली सुकून के साथ हम लोग जो है ना वो बस में बैठ गए थे।
अच्छा, कुछ ना बस वाले भी इतने रूड होते हैं। पहले तो जब बस आई ना तो मैंने हाथ से उसको रोका, हालांकि बायला उसका स्टॉप था तो उसने वहाँ पे स्टॉप होना था। फिर उसने क्या किया, मैंने इधर उतरना था, उसने मेरे जहाँ पे मैंने उतरना था उस स्टॉप को उसने ना स्किप कर दिया। सो मे बी मेमोरियल डे है, छुट्टी का दिन है, और बस वाला जो है ना उस बेचारे का भी मूड ऑफ है कि सारी दुनिया <laughs> छुट्टी कर रहा है और मैं काम पे आया हूँ। सो शायद उसका मूड ऑफ था या जो भी था। बहरहाल अब मुझे इतना चलना पड़ रहा है और हम लोग अब ग्रॉसरी जाएंगे और जाके ग्रॉसरी करेंगे। लेकिन बस ऐसे ही होता है, कुछ लोगों का मूड ऑफ होता है बिकॉज़ छुट्टी का दिन है और मजबूरी होती है, वो लोग छुट्टी नहीं कर सकते, तो फिर वो अपना एंगर जो है ना अपनी जॉब पे निकालते हैं। हालांकि ऐसा होना नहीं चाहिए। लोगों को जब उन्होंने फैसिलिटी दी हुई है तो अब मैं अगर हाथ से ना उसको उस टाइम रोकती तो अभी मैं खड़ी होती, मुझे बस नहीं मिलनी थी। इतनी गर्मी है, सही बात है, चल चल के ना आज ये धूप निकली हुई है इधर और गर्मी बहुत ज़्यादा है, और क्योंकि मेमोरियल डे है तो इस वजह से आई थिंक लोग भी कम है और धूप की वजह से भी शाम को फिर जो है ना। तो अभी मैं आ गई हूँ जी अपनी फेवरेट ग्रॉसरी स्टोर और अभी हम करेंगे ग्रॉसरी और लस्सी के क्या क्या लेते हैं यहाँ से।
तो हम लोग आ गए जी स्टोर में। मुझे चिकन चाहिए था, इसके अलावा मुझे मीट भी चाहिए था और साथ में मैं देखूँगी कि क्या क्या लेना। लेकिन ना जो मीट है उसकी प्राइस बहुत हाई हो गई थी, स्पेशली बेबी गोट जो है उसकी प्राइस ऑलमोस्ट टेन डॉलर जो है वो पाउंड हो चुकी है। और पहले मुझे याद है कि जब हम लोग बेबी गोट लिया करते थे तो तकरीबन सिक्स डॉलर पाउंड या इस तरह से होता था, लेकिन आज फिर बहुत ही जो है ना ज़्यादा प्राइस इन्होंने की हुई थी और उन्होंने लिखा हुआ था कि सेल प्राइस। तो अब आप आगे सोचें कि अगर टेन डॉलर पाउंड की जो है वो अगर सेल प्राइस है तो फिर रेगुलर प्राइस क्या होगी। तो आज ना मैं आप लोगों के साथ जो है इस वजह से डिटेल रूटीन शेयर करने लगी हूँ कि आप लोगों का रिस्पॉन्स अच्छा है, तो प्लीज़ आप लोग मुझे इसी तरह से सपोर्ट करते रहिएगा। आज मैं आपके साथ जो है सुबह से दिन के टाइम यानी लंच टाइम तक की रूटीन शेयर कर रही हूँ। होपफुली कि आपको आज का ब्लॉग अच्छा लगेगा। आप लोग मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताया करें, तो फिर मैं जो है अपनी वीडियोस में इम्प्रूवमेंट लाने की बहुत कोशिश करूँगी। अच्छा, मैंने टमाटर ख़त्म हुए थे, ये ना किसी और का गोश्त था जो कि ना उसने नीचे रखा हुआ था, तो मेरी जो ट्रॉली के साथ ना बिल्कुल आ चुका था। तो खैर मैंने फिर उनको वापस किया और आ, उनको एक्सक्यूज़ किया कि मुझे नहीं पता था, मैंने नीचे नहीं देखा। और मैंने इसके साथ साथ जो है ना वो यहाँ से लेने थे लेमन, और ये नीचे आटे के थैले पड़े हुए थे। और जैसे कि मैंने आपको कुछ व्लॉग्स पहले बताया था कि आटा बहुत महंगा हो चुका है यहाँ पे जो है ना, वो जो पहले जो आटा बारह तेरह डॉलर का मिलता था अब तकरीबन बाईस और तेईस डॉलर का होता है।
क्या मंडे का गोश्त ना उसके साथ आ गया था और मैंने।
और ये जो बैग्स देखें, ये बैग्स मुझसे खुल नहीं रहा था और मैंने मिनसा को दिया, तो फाइनली जो है हम लोगों ने ग्रॉसरी पे वगैरह कर दी और हम लोग लेके जो है कैनीज़ आ गए। मुझे ना किचन टावल चाहिए थे जो कि किचन के काउंटर्स और साफ़ करने के लिए। और इसके साथ साथ मैं ढूंढ रही थी कि छोटा सा कप हो चाय का ना, मतलब जैसा पिच प्याली नहीं कहते आप, लेकिन ना मुझे यहाँ से मिल नहीं रहे। और एक स्टोर पे मैं गई थी तो वहाँ पे उन्होंने इतनी ज़्यादा प्राइस मांगी कि मैं हैरान हो गई। मतलब वो कहती हैं कि छः पिर्च और प्यालियाँ जो है ना आप हंड्रेड एंड ट्वेंटी डॉलर दीजिएगा। मैंने उसको कहा कि तुम्हारा होश ठीक है कि मैं तुम्हें इतने ज़्यादा पैसे कैसे दूँ? तो मैंने कहा नहीं, इतने महंगे तो मैं नहीं लूँगी, मुझे अगर अंडर ट्वेंटी डॉलर हुआ तो होता तो मैं ले लेती, लेकिन ये बहुत महंगे बता रही थी। एक वाइट टॉवल मैंने जो है वो मीना के लिए लेके रखा था और टॉवल्स भी ले लिए थे, लेकिन चीज़ें महंगी बहुत हो गई हैं। और मुझे जैसे कि देखनी थी बेडशीट्स देखनी थी और इसके साथ साथ मुझे जो है ना वो पर्दे देखने थे और पर्दे बहुत ज़रूरी हैं मिनसा और ज़ारा के रूम में, क्योंकि अभी गर्मियाँ आ रही हैं, बल्कि आ चुकी हैं गर्मियाँ। तो जो उनका पर्दा ना बहुत पतला है और उस साइड पे जो है वो सूरज भी होता है। तो मैं अब ये सोच रही हूँ कि गर्मियों में तो उनका कमरा बहुत गर्म हो जाएगा। तो अभी तक तो मैंने एसी नहीं लिया, मैं सोच रही हूँ कि मैं एसी एसी लूँगी, लेकिन उससे पहले मुझे ये सोचना है कि पर्दे जो है ना ऐसे हों कि जो बिल्कुल जो है ना लाइट को अंदर ना आने दें, और इससे ये होगा कि जो है वो कमरा ठंडा भी हो जाएगा। मुझे याद है कि मेरे अब्बू फोर्सेस में होते थे तो हम लोग जो है ना क्वार्टर्स में रहते थे, तो हम जिस एरिया में होते थे वहाँ पे गर्मी बहुत ज़्यादा होती थी। तो मेरी अम्मी क्या करती थी कि पर्दों के आगे भी ना हैवी किस्म का ब्लैंकेट दे देती थी, तो वो कहती थी कि घर में जो है ना वो गर्मी नहीं आएगी। इसके साथ साथ वो क्या करती थी कि जो दरवाज़े होते थे ना उनके नीचे भी जो है ना कपड़ा दे देती थी, और फ्लोर के ऊपर दो दो तीन तीन इंच जो है ना वो पानी होता था। तो वो टाइम भी हमने देखा है अल्हम्दुलिल्लाह, और आज अल्लाह ने ये टाइम भी दिखाया है कि कहना कहते हैं ना कि अल्लाह का हर हाल में जो है वो शुक्र अदा करना चाहिए। और दूसरी एक बात कि आप जहाँ से आए होते हो, जैसी आपने लाइफ देखी होती है, उस लाइफ को तो कभी भी नहीं भूलना चाहिए। और हम लोगों ने जितना हार्ड टाइम देखा है लाइफ में, मैं वो तो कभी भूल ही नहीं सकती और मैं उस चीज़ को कभी भी नहीं भूलती और हमेशा मैं याद करती हूँ कि अच्छा इस तरह से ऐसा इस तरह से था। और अपने बच्चों को भी जो है वो मैं हमेशा समझाती हूँ कि लाइफ में आपके हमेशा एक जैसे सर्कमस्टांसेस नहीं होते, आप को हर किस्म के जो है आ, कहते हैं ना हार्डशिप का मुकाबला करना चाहिए। तो ये देखें, ये मुझे बहुत पसंद आया था और ये इसका कपड़ा भी बहुत अच्छा था, इसका कलर भी बहुत अच्छा था और मुझे लगता है कि अगर ये मैं कमरे में लगाऊंगी तो ये डिसेंट भी बहुत लगेगा। लेकिन ना पता क्या हुआ था, जब मैं पर्दा तो उठा के ले गई थी, ठीक है, लेकिन वहाँ पे क्या हुआ था कि मैं जो मेरे पास जो कार्ड था वो नहीं था और मैं कैश इतना ज़्यादा नहीं था मेरे पास, सिर्फ टेन डॉलर थे। तो अब टेन डॉलर में तो फिर मैं ये पर्दे बिल्कुल नहीं ले सकती थी और ना ही मैं जो है बेडशीट्स वगैरह ले सकती थी। लेकिन बहरहाल मुझे आइडिया हो गया था कि यहाँ पे जो चीज़ें हैं ना वो उनकी प्राइस क्या है और क्या यहाँ पे अवेलेबल हैं।
और फिर हम लोग आ गए जी बस स्टॉप पे, और बस स्टॉप पे भी काफ़ी देर हो गई थी। ये देखें, ये ग्रॉसरी से पूरा बैग भरा हुआ था और लोग आज बहुत कम थे क्योंकि मेमोरियल डे था, तो इस वजह से लोगों की तादाद जो है बाहर बहुत कम थी। लोग ऑलमोस्ट जो है वेकेशंस पे सब लोग गए हुए थे। घर में आके मैं आपको दिखाती हूँ कि मैं क्या लेके जी ये चिकन ब्रेस्ट के स्लाइसेस लेके आई थी। इसके साथ साथ जो है वो मैं लेके आई थी जी प्याज, साथ में जी लहसुन, साथ में अदरक, इसके साथ साथ जो है वो खीरे थे। खीरे तो बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। अच्छा धनिया था और साथ में पुदीना था। अच्छा लेमन थे, लेमन बहुत घर में यूज़ होते हैं। बच्चे तो बस हर लंच हो डिनर हो उनको लेमन साथ में चाहिए होता है। अच्छा दाल मखनी का पैकेट लेके आई थी, कच्ची बिरयानी का पैकेट लेके आई थी। टमाटर मेरे घर में बहुत इस्तेमाल होते हैं, तो टमाटर मैं बड़े बड़े लेके आई थी ताकि मुझे सालन में एक ही यूज़ करना पड़े। कैप्सिकन एक है यहाँ पे, हरी मिर्चें, कैप्सिकन बहुत एक्सपेंसिव हो गई है। मशरूम है जो कि मैं आज गार्लिक मशरूम चिकन बनाऊंगी, तो आप लोग एंड तक मेरा ब्लॉग ज़रूर देखिएगा। और इसके साथ साथ पेपर है और साथ में पेप्सी है और गोश्त है। और इसके साथ साथ जो चिकन, तीन चिकन लेके आई थी मैं, और चिकन इतने महंगे हो गए हैं ना। अच्छा ऑस्टर सॉस मुझे नहीं मिली तो वॉचेस्टर सॉस लेके आई थी। चाउमीन की नूडल्स जो है वो लेके आई हूँ मैं। अभी तक मेरा जो है ना गला ठीक नहीं हुआ और आज तो कुछ ज़्यादा ही ख़राब हो गया है। और I think pollen allergy, क्योंकि दरख्तों पे जो है पत्ते आ रहे हैं तो उसकी वजह से बहुत ज़्यादा हो जाती है। अब मैं आपको जल्दी से जो है ना दिखाती हूँ कि मशरूम गार्लिक चिकन किस तरह बनाते हैं। उसमें बेसिकली होता है कि ट्वेंटी वन जो है ना गार्लिक क्लोव्स लेने होते हैं आपने, तो मैं ये छील लूँगी और एक साइड पे कर दूँगी। अच्छा आज मैं कोई प्याज वगैरह नहीं यूज़ करने लगी क्योंकि प्याज लाते हुए मुझे इतनी मुश्किल होती है ना, और प्याज फिर जल्दी ख़त्म हो जाए तो फिर मुझे शॉप पे जाना पड़ता है। तो इन दिनों अब मैं ख़्याल रखूँगी कि मेरे प्याज ख़त्म ना हो, ताकि कुछ दिन जो है ना ये प्याज वाली जो झंझट है ना ये ना हो। तो यहाँ पे अब मैं ना स्लाइसेस काट रही थी और मैंने ज़ारा को थोड़ी देर के लिए बुलाया। मैंने कहा ज़ारा तुम प्लीज़ क्या मेरी वीडियो बनाओगी, क्योंकि आपने जैसे कि पिछले व्लॉग्स में देखा होगा कि मेरा अचार गिरते गिरते बच गया था। तो अब मैं बहुत एहतियात करती हूँ कि कहीं ऐसा ना हो कि कैमरा करते हुए जो है ना मेरा हाथ कट जाए या फिर कोई चीज़ नीचे गिर जाए। तो इस वजह से मैंने फिर ज़ारा की थोड़ी सी हेल्प ली और अल्लाह उसको ज़िंदगी दे, उसने मेरी बात भी सुनी और उसने जो है ना वो वीडियो बनाना शुरू हो गई वो। और मैंने ना ट्राईपॉड जो है वो ऑर्डर किया था अमेज़ोन पे, लेकिन ना अमेज़ोन पे जो है समटाइम्स इस तरह होता है आपका पेमेंट मेथड जो है अपडेट करना होता है। समहाउ कुछ ऐसा हुआ कि वो ऑर्डर मेरा जो है वो कैंसिल हो गया और फिर मैंने दोबारा से ऑर्डर ही नहीं किया। यहाँ पे एक एक मशरूम लेके मैं उसके चार चार टुकड़े कर रही थी। उन्होंने लिखा हुआ था कि वॉश है ऑलरेडी, लेकिन फिर भी मैं जो है ना आ, आप पहले धो ली धो लीजिएगा, लेकिन मैं जो है ना काट के और इसको जो है वो मैं धोऊंगी और मैं यहाँ पे एक एक मशरूम के जो है चार टुकड़े कर रही थी। तो ना मैं आपको बता रही थी कि अमेज़ोन पे कुछ ऑर्डर्स आपके इस तरह से होते हैं कि अच्छे होते हैं, लेकिन ना मेरा एक्सपीरियंस कोई इतना अच्छा नहीं है अमेज़ोन पे। मैं अवॉइड ही करती हूँ कि मुझे कुछ ऑर्डर ना देना पड़े। और यहाँ पे मैंने जो है वो अदरक काट ली थी। अच्छा, गार्लिक तो हम जो है साबित यूज़ कर रहे हैं, हरी मिर्चें जो है ऑप्शनल है। मैं स्पाइसी क्योंकि खाना मेरे बच्चे भी पसंद करते हैं, इस वजह से मैंने हरी मिर्चें काट ली हैं। और यहाँ पे मैंने ना इसके अंदर chilli sauce chilli sauce, soya sauce, cornflour और रेगुलर फ्लोर और एक अंडा ऐड किया। और अब इसको मैं जो है वो मिक्स कर रही हूँ अपने हाथों के साथ ना अच्छे तरीके से। चिकन को जो है आपने तकरीबन पंद्रह मिनट के लिए जो है ना मैरिनेट करके रख देना है और फिर आपने इसको डीप फ्राई कर लेना है। और मैं इसको फ्राई कर कर रही हूँ यहाँ पे। इसके साथ साथ मैंने जो है फ्राइड राइस के जो राइस थे वो भी ऊपर रख दिए थे ताकि बॉयल हो जाए साथ ही। और बच्चे जो है उनको भी भूख बहुत लग रही थी और मुझे ख़ुद को भी, मैं ग्रॉसरी वगैरह करके आई थी तो थकावट हो गई थी। और जब बंदा काम ज़्यादा करता है ना तो बंदे को भूख भी बहुत ज़्यादा लगती है। तो अब हमने क्या करना है कि हमने थोड़े से जो है ना वो गार्लिक क्लोव्स को हमने फ्राई कर लेना है, अदरक और मैंने मिर्चें ऐड कर दिया। अब इसके अंदर हम लोग यहाँ पे मशरूम ऐड कर लेंगे और इनको थोड़ी देर के लिए जो है हम फ्राई कर लेंगे। अच्छा, अगर आप ये कैन वाले मशरूम है तो थोड़ा इतना भी टाइम नहीं लगेगा, लेकिन ये मशरूम जो है फ्रेश है और इतना टाइम नहीं लगेगा। अब हमने इसके अंदर डाला है जी चिली फ्लेक्स डाले हैं, इसके अंदर हमने सोया सॉस, वर्चेस्टर सॉस, इसके अंदर चिली सॉस, इसके अंदर थोड़ा सा सिरका ऐड किया है और हम इसके अंदर जो है ना वो केचप ऐड करेंगे और मैं इसके अंदर चिली गार्लिक सॉस जो है वो भी ऐड करूँगी। तो इनको ये हम एक सॉस बनाएंगे। यहाँ पे अब वो जो चिकन था ना वो भी मैंने इसके अंदर डाल दिया और अब चिकन को भी हम इसके अंदर थोड़ा फ्राई करेंगे और इसको इस तरह से टॉस करेंगे। और देखें, ये देखें, अब हमने इसके अंदर केचप और वो जो मैंने आपको चिली गार्लिक सॉस बताई थी ना नेशनल वालों की, वो मैंने ऐड की है। और अब इसको हम अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। अच्छा, सिरका भी थोड़ा सा ज़रूर ऐड कीजिएगा, उसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है और बहुत ही मज़े का होता है। और चिली फ्लेक्स मैंने जो डाले हैं उसकी वजह से थोड़ा ना स्पाइसी स्पाइसी टच जो है ना वो इसके अंदर आएगा। यहाँ पे हमने जो है इसको भून लिया था और अब हम ये सॉस जो है ना इसके अंदर ऐड कर देंगे। और ये मेन सॉस ही है जो कि इसको बहुत ज़्यादा जो है वो टेस्ट देगी, क्योंकि मैंने फ्राइड राइस साथ बनाया है, इस वजह से मैं जो है ना थोड़ा ग्रेवी रखूँगी। और आपको तो सबको पता होगा जो लोग चाइनीज़ बनाते हैं कि ग्रेवी जो है मेन इंग्रेडिएंट्स, अगर आप उसमें जो होता है कॉर्नफ्लोर होता है और आपने जो है वो कॉर्नफ्लोर जो है पानी के अंदर मिक्स करके तो आप इसके अंदर डाल दें और फिर हल्की आंच पे जो है आप इसको रख दें। और मैंने बिल्कुल जो है लो फ्लेम पे, क्योंकि ये सारी चीज़ें ऑलरेडी गल चुकी थी, मैं सिर्फ थोड़ा ना इसको ग्रेवी को थोड़ा सा अरोमा लाने के लिए जो है क्या करना चाहती थी, तो इस वजह से मैंने फिर इसको लो फ्लेम पे जो है मैंने इसको ढक दिया था। यहाँ पे मैंने जो है एग फ्राइज़ कर लिए थे और यहाँ पे अदरक, लहसुन और हरी मिर्चें जो कि मैं फ्राई कर रही हूँ। ये फ्रोज़न वेजिटेबल थी जो कि मैंने पा, गर्म पानी में भिगोई हुई थी और अब मैंने इसके अंदर ऐड कर दी हैं।
अब हम इस तरह से इनको फ्राई कर लेंगे। अच्छा, मिर्चें जो है ना, ब्लैक पेपर जो है मैं कूट के डालूँगी इसके अंदर, ठीक है। और इसके अंदर नमक डालूँगी और फिर इसके अंदर जो है मैंने राइस ऐड कर दिया, फिर चिली सॉस ऐड कर दी, सोया सॉस ऐड कर दी और वो जो एग्स थे वो भी डाल दिया। अब इनको मेन है कि हमने तेज़ आंच पे जो है ना इसको स्टर फ्राई करना है और हमारे राइस जो है, राइस को ज़्यादा गलाना नहीं है आपने। और ये देखें जी हमारा चाइनीज़ कितने मज़े का रेडी हो चुका है। आप मेरे चूल्हे को इग्नोर कीजिएगा क्योंकि चूल्हा मैंने इसलिए साफ़ नहीं किया था क्योंकि मुझे पता था कि मैंने चिकन वगैरह फ्राई करना है तो ऑयल पड़ जाएगा, तो इस वजह से। ये देखें जी टेबल, और यहाँ पे मैंने सोया सॉस और चिली सॉस जो है नेशनल वालों की है एक्स्ट्रा रखी है यहाँ पे, ताकि अगर बच्चों को एक्स्ट्रा सॉस चाहिए हो तो वो यूज़ कर लेंगे। और फिर मैंने चूल्हे को बहुत अच्छे तरीके से साफ़ कर लिया और इसके साथ साथ जो है वो इसके बाद मैं चाय पीऊँगी। लेकिन आज मैंने आपको मॉर्निंग से जो है नून की रूटीन आपको दिखाई है, यानी कि ब्रेकफास्ट टू लंच रूटीन। मुझे उम्मीद है कि आपको आज का मेरा Daily vlog जो है और डेली रूटीन का जो व्लॉग है बहुत अच्छा लगा होगा। अपना ख्याल रखिएगा, like and subscribe and share. अल्लाह हाफिज़ और फ़ी अमान अल्लाह।